हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel online ITI पर। स्टूडेंट्स, अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग स्कीम के अंतर्गत आयोजित होने वाली 113वीं AITT परीक्षा का शेड्यूल एक बार फिर से रिवाइज करके जारी कर दिया गया है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को जानकारी दे दूं कि वो सभी छात्र जो कि बिना किसी आईटीआई के प्रमाण पत्र के यानी बिना आईटीआई किए हुए किसी भी अप्रेंटिसशिप की ट्रेनिंग में उनका सिलेक्शन होता है, उसके बाद उनकी अप्रेंटिसशिप की ट्रेनिंग होती है, उन्हें अप्रेंटिसशिप पूरी होने के बाद प्रमाण पत्र के लिए AITT की परीक्षा पास करनी पड़ती है। जबकि जो कैंडिडेट आईटीआई को पास कर कर यानी आईटीआई करके किसी भी अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी में में सेलेक्ट होकर अप्रेंटिसशिप की ट्रेनिंग पूरी करते हैं, उनको ये परीक्षा किसी तरह की कोई पास करने की आवश्यकता नहीं होती है। उनको सीधे उनकी ट्रेनिंग पूरी होने के बाद जो उनके सेशनल और प्रैक्टिकल मार्क्स है उनकी कंपनी द्वारा अपलोड कर दिए जाते हैं और उनका सर्टिफिकेट कुछ दिनों में, हफ्ते दस दिन के बाद उनको प्राप्त हो जाता है। तो यहाँ उन उन कैंडिडेट्स की बात की जा रही है जो कि बिना आईटीआई किए हुए इन अप्रेंटिसशिप की ट्रेनिंग में अप्रेंटिसशिप कर रहे हैं और उनका एग्जाम जो कि अब नई डेट्स को होगा। और आज की वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि नया शेड्यूल क्या रहने वाला है। ठीक है कैंडिडेट्स, नया शेड्यूल आपकी स्क्रीन पर अभी आपको नजर आ रहा होगा। इसमें जैसा कि आप देख सकते हैं ये शेड्यूल है, ये AITT परीक्षा 113वें नंबर की जो AITT परीक्षा है उसका शेड्यूल है। और इसमें जो पहले नंबर पे जानकारी दी गई है वो दी गई है sessional and practical marks upload की। जो कैंडिडेट्स के सेशनल और प्रैक्टिकल मार्क्स अपलोड होंगे उसकी जो डेट है, जो कि पहले नवंबर अक्टूबर तक थी वो डेट 12 अक्टूबर से स्टार्ट हुई थी और 20 अक्टूबर के लगभग वो डेट थी, जिसे बढ़ाकर अब 15 दिसंबर 2022 तक कर दिया गया है। यानी कि जो एस्टेब्लिशमेंट है या जो कंपनीज है वो कैंडिडेट जो उनके यहाँ अप्रेंटिसशिप की ट्रेनिंग कर रहे हैं वो उन कैंडिडेट के सेशनल और प्रैक्टिकल मार्क्स 15 दिसंबर 2022 तक अपलोड कर सकते हैं। तो आईटीआई वाले कैंडिडेट्स भी इस चीज को ध्यान दें, वो भी अपने एस्टेब्लिशमेंट में बात कर लें जिससे कि उनके जो सेशनल और प्रैक्टिकल मार्क्स है वो टाइमली अपलोड हो जाए और उनका जो अप्रेंटिसशिप का प्रमाण पत्र है वो उन्हें जल्द से जल्द मिल सके। इसके बाद बात आती है रजिस्ट्रेशन की। जो AITT का एग्जाम होना है उसके रजिस्ट्रेशन को करने की डेट भी 15 दिसंबर 2022 तक कर दी गई है। ठीक है कैंडिडेट्स, ये जो रजिस्ट्रेशन है ये अप्रेंटिस यानी कैंडिडेट द्वारा किया जाएगा, यानी अगर आप अप्रेंटिसशिप की ट्रेनिंग कर रहे हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन स्वयं करना पड़ेगा AITT की परीक्षा के लिए। इसके बाद जो एग्जाम के रजिस्ट्रेशन के बाद हॉल टिकट आपका डाउनलोड होगा, वो डाउनलोड भी आपको खुद को स्वयं को करना है अप्रेंटिस के द्वारा। इसकी डेट अभी फिलहाल निर्धारित नहीं की गई है। इसी तरीके से जो AITT की परीक्षा है इसकी भी डेट अभी फिलहाल फाइनल निर्धारित नहीं की गई है। ये जो परीक्षा है ये सीबीटी एग्जाम होगा और ये एजेंसी द्वारा करवाया जाएगा। ठीक है कैंडिडेट्स, तो फिलहाल अभी सेशनल और प्रैक्टिकल मार्क्स और रजिस्ट्रेशन इसकी डेट्स यहाँ पर एक बार फिर से 15 दिसंबर 2022 तक बढ़ा दी गई है। पहले ये परीक्षा नवंबर में होनी थी, पर अब केवल रजिस्ट्रेशन की डेट ही 15 दिसंबर कर दी गई है। एग्जाम की जो नई डेट्स आएगी वो आपको हमारे चैनल के माध्यम से जरूर सूचित कर दिया जाएगा। इसमें एक और महत्वपूर्ण बात मैं आपको बता दूं, इसमें एक जो कट ऑफ डेट यानी कि 30 नवंबर 2022 जो कट ऑफ डेट बताई गई है, इसका तात्पर्य यह है कि वो कैंडिडेट्स जिन कैंडिडेट्स की अप्रेंटिसशिप 30 नवंबर 2022 तक कंप्लीट हुई है वो इस AITT परीक्षा में सम्मिलित किए जाएंगे। यानी कि अगर आपकी अप्रेंटिसशिप ए 30 नवंबर 2022 से पहले अगर खत्म हो चुकी है और अगर आपने आईटीआई क्लियर नहीं की थी तो आपको प्रमाण पत्र के लिए इस परीक्षा में सम्मिलित होना होगा और आपको रजिस्ट्रेशन करवा लेना चाहिए। ठीक है कैंडिडेट्स, तो AITT परीक्षा से संबंधित अन्य कोई भी जानकारी अगर प्राप्त होती है तो वो आपको हमारे चैनल के माध्यम से जरूर मिल जाएगी। और अगर ये नोटिफिकेशन आप प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर जाकर इस नोटिफिकेशन को प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो कैंडिडेट आईटीआई से जुड़ी हुई इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस, जॉब और अप्रेंटिसशिप की ट्रेनिंग की जानकारियों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल icon जरूर दबा दें। यहाँ पर आपको आपकी, अ, हेल्प के लिए काफी सारी वीडियोस मिलती रहेंगी। फ्रेंड्स, आगे भी इसी तरह की वीडियोस के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Take care.